कैसे हो? शायद आप अच्छे होंगे। गाइज आज मैं आप लोगों के सामने class 10th का Geography यानी कि भूगोल लेकर आया हूँ। अध्याय है आज आपका चार। तो चलिए गाइज मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। और आज का टॉपिक हम लोग का रहेगा इकाई चार, परिवहन, संचार एवं व्यापार। गाइज अगर इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो, क्योंकि हमारी आने वाली पहली नोटिफिकेशन की वीडियोस जो होगी वो आपके पास पहुंचेगी और आप सबसे पहले मेरे लाइव क्लास में शामिल हो जाइएगा। परिवहन एवं संचार व्यापार के टोटल टॉपिक्स और प्रश्न और उत्तर दोनों मैंने करा रखा है और इसी वीडियो में टोटल ये लेसन का इकाई चार टोटल क्वेश्चन और आंसर और कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट मैंने नोट किया है और मैं आप लोगों के सामने यह प्रस्तुत करने वाला हूं। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इकाई चार जो है हम लोग का, ठीक है, यानी कि परिवहन, संचार एवं व्यापार। परिवहन क्या होता है, संचार क्या होता है और व्यापार क्या होता है, इस तीनों चीज के बारे में हम लोग गहन जांच करेंगे, गहन अध्ययन करेंगे कि ये तीनों चीज होता क्या है। परिवहन तो खासकर हम लोग जानते हैं परिवहन, परिवहन का अर्थ क्या होता है कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना। परिवहन का क्या मतलब होता है कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना क्या होता है, परिवहन होता है। जैसे सपोज मानिए कि परिवहन को मैंने यहाँ छोटा सा एक डिफिनेशन के तौर पे रखा है कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक सामानों, चिट्ठियों को पहुंचाने का काम परिवहन एवं संचार साधन करते हैं। ओके, किसी भी देश के समुचित विकास में परिवहन एवं संचार साधन आधार का काम करते हैं, इसलिए इन्हें राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा कहा जाता है। ओके, क्लियर है कि परिवहन क्या होता है कि एक स्थान से हमें दूसरे स्थान तक, यानी कि चिट्ठी के ही यहाँ पर रखा गया है, जिक्र किया गया है चिट्ठी, यानी चिट्ठी जो होता है वो किसके माध्यम से पहुंचता है, तो उसमें हमें संचार की आवश्यकता होती है। क्या संचार की आवश्यकता तो होगी, संचार की आवश्यकता होगी और साथ में हमें परिवहन की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो संचार और परिवहन दोनों एक रूप है, दोनों एक ही रूप है, जो सामान को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जाता है। संचार और परिवहन जो होता है वह राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन की क्या है, एक रेखा है। यह हमारी अर्थव्यवस्था को बनाए रखने के लिए परिवहन बहुत ही ज्यादा सहायक होता है। ठीक है, अब परिवहन को, परिवहन को कितने भागों में बांटा गया है या परिवहन के कितने प्रकार होते हैं, ये भी आप दर्ज कर सकते हैं। क्वेश्चन आता है परिवहन के कितने प्रकार होते हैं या परिवहन के, परिवहन के कितने प्रकार होते हैं, चाहे परिवहन को कितने भागों में बांटा गया है। बात दोनों का क्या है, एक ही है, मतलब दोनों का क्या है, एक ही है। गाइस जैसे ही भूगोल खत्म होगा मैं आप लोग के लिए हो सकता है तो इतिहास या हिंदी स्टार्ट करने वाला हूँ, दोनों में से एक, और शायद संस्कृत भी मैं जल्द ही आप लोगों के सामने लेकर आऊँगा। मैं टीचर ढूंढ रहा हूँ, कोई संस्कृत का टीचर मिल जाए। जैसे ही टीचर मिलता है तो फिर मैं आप लोगों को स्टार्ट कर दूंगा क्लास, ठीक है। तो परिवहन के प्रकार, परिवहन के कितने प्रकार होंगे गाइस? तो एक सड़क मार्ग, रेल मार्ग, जल मार्ग, वायु मार्ग और पाइपलाइन मार्ग। इसके अलावा भी कोई मार्ग होता है क्या? इसके अलावा भी कोई मार्ग होता है? नहीं होता है। और गाइज अगर वीडियो देख रहे हो तो सबसे पहले यार लाइक कर दो ना, अगर लाइक कर दोगे ना तो मेरी थोड़ी सी मोटिवेशन बढ़ेगी और इससे अच्छा मैं वीडियो हो सकता है तो बनाकर आपको दे दूं। तो लाइक कर दीजिए, नहीं तो बाद में चल के आप भूल जाइएगा और लाइक भी नहीं कर पाइएगा। अरे सब्सक्राइब नहीं किए यार, क्यों सोच रहे हो? सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब तो कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब किस बात की देर, आप लोगों की तो all subject इसी चैनल पे पढ़ाई जाएगी, तो सब्सक्राइब कर दो नहीं किए हो तो। चलो भाई, परिवहन के कितने प्रकार हो गए? चार प्रकार। कौन कौन से? सड़क मार्ग, दूसरा रेल मार्ग, तीसरा जल मार्ग, चौथा वायुयान और एक होता है क्या पाइपलाइन मार्ग। तो पांच इसमें दर्ज कर सकते हो, मुख्यतः तो चार ही होते हैं। तो पाइपलाइन नया भी अभी मेरा आया हुआ है, इसलिए हम पाइप मार्ग को भी इसमें दर्ज कर दे रहे हैं। तो यहाँ तक सभी को क्लियर है क्या? सभी को यहाँ तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं कि अब तो हमने जाना ना कि भाई मार्ग, तो सबसे पहले आया मेरा सड़क मार्ग। अब सड़क मार्ग क्या होता है, सड़क मार्ग भी जानना है, क्योंकि एग्जाम में आपका आता है क्वेश्चन क्या, सड़क मार्ग से आप क्या समझते हैं, सड़क मार्ग हमारे जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है। और आता है क्वेश्चन सड़कों के प्रकार, तो यहाँ भी हम जानेंगे थोड़ी बहुत इसके महत्वपूर्ण जो टॉपिक्स हैं इसके बारे में जरूर हम पढ़ेंगे। चलो भाई सड़क मार्ग क्या होगा भाई, कि सड़क मार्ग परिवहन का सबसे सामान्य, सुलभ एवं सुगम साधन है। एकदम सही बात बोला गया है कि सड़क मार्ग जो होता है वह हमारे लिए क्या है, एक सुलभ मार्ग है। हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहुत आसानी से पहुंच सकते हैं सड़क मार्ग के द्वारा, ठीक है। इसका उपयोग हर व्यक्ति अपने जीवन काल में आवश्यक हो करता है। भाई जी जरूरी है, हमारे जीवन काल के लिए सड़क मार्ग बिल्कुल अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि हमें एक स्थान से दूसरे जगह जाने के लिए हमें सड़क की आवश्यकता होगी। अगर हमारी गांव में घर है और वहां पे सड़क ना हो तो कितनी तकलीफ होती है हम सड़क पर जाते हैं तब। अगर मेरा घर सड़क पे हो तो डायरेक्ट हम घर से निकले और सड़क पे आ गए, और हमें कहीं भी जाना हो हम आराम से जा सकते हैं। ये बिल्कुल एकदम सुविधा वाला मार्ग है सड़क मार्ग, ठीक है। लगभग 33 लाख किलोमीटर, भाई 33 लाख किलोमीटर लंबी सड़कें हैं भारत में।
तैंतीस लाख किलोमीटर लंबी सड़कें भारत में विश्व में सर्वाधिक सड़क जल जाल वाले देशों के स्थान में ग्रैंड ट्रंक रोड देश के सबसे पुरानी सड़क है। यहाँ क्या है, यहाँ रखा गया है क्या बात, तो मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि सड़क जाल वाले देश, देखिए सड़क जाल वाले देश के स्थान में कौन सा पुराना सड़क है, एक रख याद रखिएगा गॉड, एक होता है टंक। यह दो जो सड़कें हैं, यहाँ लिख देता हूँ गॉड और यहाँ पे टंक, यह दो दो सड़कें हैं ना, बहुत ही पुरानी सड़कें हैं। पहले इसी सड़क का क्या किया गया था, निर्माण किया गया था इसी सड़क पे, ठीक है। पहले यही सड़क हमारा क्या हुआ था, बना हुआ था। तो थोड़ा सा मैं पेन देख रहा हूँ कौन सा पेन जो है यूज किया जाए, रेड पेन ही सही लग रहा है ना, चलो, या येलो देखूं क्या इस बार, येलो इसमें देखूं करके, हाँ भाई बहुत अच्छा लग रहा है भाई, येलो तो बहुत मस्त लग रहा है। चलो भाई हाँ, तो ये जो सड़कें हैं ना, जो दो बहुत पुराने ये सड़कें हैं। अब देखिए सड़क के प्रकार पूछा गया है, सड़क के कितने प्रकार होते हैं भाई, तो सड़क के मुख्यतः चार प्रकार होते हैं। यहाँ पे चार प्रकार होते हैं, कौन कौन से, राष्ट्रीय मार्ग, उसके बाद राजमार्ग, तीसरा क्या होता है जिला सड़कें मार्ग, और होता है एक ग्रामीण सड़कें मार्ग। देखिए चार प्रकार के सड़क होते हैं। एक तो हमें जानते हैं कि ये राष्ट्रीय मार्ग हमें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है, इस देश से दूसरे देश में पहुंचाता है, उसे हम राष्ट्रीय मार्ग कहेंगे। राज्य मार्ग क्या कहते हैं, एक राज्य से दूसरे राज्य में जोड़ना, यानी कि बिहार से यूपी को जोड़ना, यह क्या हो जाएगा मेरा राजमार्ग हो जाएगा। यूपी से एमपी की ओर जोड़ना, ये क्या हो जाएंगे मेरे राजमार्ग हो जाएंगे। अब सड़की मांग क्या हो जाएगी भाई, दिल्ली से कहाँ जोड़ देते हैं हम इसको, पाकिस्तान जोड़ देते हैं, ठीक है। तो इस क्या हो जाएंगी मेरी राज्य राष्ट्रीय मार्ग हो जाएंगी, ठीक है। और उसके बाद जिला सड़कें मार्ग क्या होती है भाई, जिला जिला सड़कें मार्ग वो होती है ना कि एक जिला से दूसरे जिला, जैसे आप समझो कि इलाहाबाद में रहते हो, इलाहाबाद जिला है क्या, इलाहाबाद जिला है तो ठीक है, इलाहाबाद में रहते हो और दूसरा जिला आपका वहां पड़ जाता है, समझ लो कौन सा जिला, तो लखनऊ पड़ जाता है, ठीक है। तो यह एक क्या हो गया, जिला मार्ग हो गया। जैसे मैं रहता हूं सिवान में और एक जिला मेरा यहाँ पड़ जाता है पटना, तो सिवान और पटना क्या है, एक जिला राजमार्ग हुआ, ठीक है। तो यह जिला राजमार्ग हुई। अब ग्रामीण सड़कें क्या होती है भाई, ग्रामीण सड़कें, ग्रामीण सड़कें वो होती है ना जो अनुमंडल, अनुमंडल से प्रखंड तक, अनुमंडल से प्रखंड तक, अनुमंडल से प्रखंड तक होती हुई रास्ते जाती है जो, उसे हम ग्रामीण सड़कें कहेंगे। यह क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्र से निकलता हुआ अनुमंडल प्रखंड की ओर चलता है। यानी कि कहने का मतलब आपका यह घर हुआ, घर से जो ये सड़कें बनी है, या ये सड़कें यहाँ मार्केट में जाती है और यहाँ से मार्केट से एक सड़क निकलती हुई आती है, फिर ये दूसरी मार्केट में मिल जाती है। ये सड़कें फिर यहाँ से निकलती है, कहीं एक और मार्केट में जाके मिल जाती है। तो यह सब मार्केट जो होती है ना, ये सब सड़कें, ये सब सड़कें जो भी होती है ग्रामीण सड़कें होती है, ठीक है। क्लियर हुआ। अब हम आगे देखेंगे क्या, कि राष्ट्रीय राजमार्ग, हमने चर्चा किया ना, ये तो राष्ट्रीय राजमार्ग क्या होता है अभी तो चर्चा किया, तो यहाँ में डिफिनेशन के तौर पे देख लीजिए। राष्ट्रीय राजमार्ग देश के विभिन्न भागों प्रांतों को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। यह देश के एक छोर से दूसरे छोर तक फैली है। इस दृष्टि से राष्ट्रीय राज राजमार्ग संख्या सात उल्लेखनीय है। याद रखिएगा, राष्ट्रीय राजमार्ग को हम कितनी संख्या से उल्लेखनीय करते हैं, तो सात उल्लेखनीय संख्या से हम क्या करते हैं, इसे प्रदर्शित करते हैं। देश का यह सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। ठीक है, अब चलेंगे आगे नेक्स्ट पे। यहां तक सभी को क्लियर है क्या? कोई दिक्कत क्लियर है सभी को? चलो भाई आगे हम देखेंगे यहाँ पे कि क्या क्या बोला है मेरा। ठीक है, यहां देखेंगे अब <clears throat> राज्य राजमार्ग यानी राज्य, एक राज्य से दूसरे राज्य। यहाँ बात सिंपल है कि राजमार्ग राज्य के राजधानियों की विभिन्न जिलों मुख्यालय से जोड़ने का काम करती है। इन सड़कों का निर्माण के देखरेख दायित्व किसका होता है? राज्य सरकार का होता है। यहाँ राज्य सरकार वही होता है कि राज्य एक राज्य से विभिन्न राजधानियों में, एक राज्य से विभिन्न राजधानियों में क्या किया जाता है, सड़क को जोड़ा जाता है। राजधानियों से जिले के मुख्यालय में जोड़ता है, उसे हम क्या कहेंगे, राजमार्ग कहेंगे। अब जिला सड़कें क्या होती है? जिला सड़कें राज्य के विभिन्न जिला मुख्यालय एवं शहरों को मिलाने का काम करती है। देश के कुल सड़कों का हिस्सा चौदह प्रतिशत इन सभी सड़कों का देख रखाव की जिम्मेदारी राज्य सरकार की होती है। राज्य सरकार का काम जो है बहुत ज्यादा है। ठीक है, हाँ चलो भाई। उसके बाद ग्रामीण सड़कें क्या होती है कि ये सड़कें विभिन्न गांव को एक दूसरे से जोड़ने का काम करती है। ये सड़कें विभिन्न गांव को एक दूसरे गांव से जोड़ने का काम करती है। इसके अंतर्गत देश के कुल सड़कें 80 प्रतिशत भाग शामिल है। इन सड़कों का विकास प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत किया जाता है, जहां आपके यहाँ पी पीसीबी शायद एसी बोलते हैं ना, पी पीसीबी चाहे पीसीसी बोलते हैं, जो हमारे ना प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत आपके मोहल्ले में सड़क को ढलाई की जाती है, उसे हम बोलते हैं ग्रामीण सड़कें या प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत आता है। ठीक है, आगे हम देखेंगे, आगे हम थोड़ा सा देख लेंगे यहाँ पे जो दिया गया है कि सीमांत सड़कें क्या होती है भाई। सीमांत सड़कें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट। सीमांत सड़कें कई बार एग्जाम में यह क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है सीमांत सड़कें के बारे में। ठीक है, सीमांत सड़कें होती है कि राजनीतिक एवं सामाजिक दृष्टि से, सीमावर्ती क्षेत्रों में सड़कों का निर्माण आवश्यक है। भारत में इन सड़कों का निर्माण एवं रख रखाव सीमा सड़क संगठन करता है। सीमा संगठन क्या होता है भाई? जो सीमांत सड़कें, यानी कि इसका कहने का मतलब हो रहा है यह कि हमारे यह सैनिक के लिए विशेष तौर से सड़क का निर्माण किया जाता है। युद्ध के समय इसी सड़क के माध्यम से हमारे यहाँ से, हमारे भारत देश से जो भी सामग्री है युद्ध के दौरान, जो भी जैसे तोप हुआ, बंदूक हुआ, सेना हुआ, इसी सड़क के माध्यम से हमें भेजा जाता है। तो इसलिए इसकी देख रखाव जो करती है वह भारत के सड़कों के निर्माण की रख सीमा सड़क संगठन करता है। इसका दायित्व जो होता है वह सैनिक के हाथों में होता है, जिसका गठन 1960 ईस्वी में, याद रखिएगा 1960 ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था? 1960, जब हमारा देश भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में ना, उस समय इस सड़क का क्या हो रहा था, निर्माण किया गया था, इस सड़क का निर्माण किया गया था। तभी तो, नहीं तो चीन हमारे देश में बहुत ज़्यादा हिस्सा जो होता है उसको कवर कर लेता, लेकिन थोड़ा हिस्सा कवर किया है, बट अभी भी युद्ध जारी है। देखिए क्या होता है, आखिरकार कहीं वह चीन से युद्ध करके विजय हासिल करके अगर वह जमीन लेना हासिल करना चाहता है भारत तो कर सकता है, अन्यथा उसी जगह के लिए अभी भी लड़ाई चल रही है चीन से। ठीक है, तो 1960 में सड़क बनी थी, लेकिन उस समय इतना वह तैयार नहीं हुआ था कि जल्दी से सामान वहां तक पहुंच जाए। तो 1960 के बाद क्या हुआ, कुछ डेवलप हुआ है अभी के डेट में, जहां अब हमारे लिए सैनिक के लिए बस ज़्यादा से नहीं आधे से एक घंटे के इंतजार करो और पूरी सेना बॉर्डर पे चली जाएगी। हाँ, तो युद्ध की स्थिति में इन सड़कों का महत्व तुलनात्मक रूप से काफी बढ़ जाता है। इन्हीं सड़कों के माध्यम से सीमा पर सैनिक के लिए आवश्यक सामानों को भेजा जाता है, जो कि सीमांत सड़कें के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलो भाई आगे देखेंगे रेल मार्ग। रेल मार्ग के कुछ ऑब्जेक्टिव यहां से आपको निकल के आएगा। ठीक है, भारत में रेल परिवहन का विकास याद रखिएगा 16 अप्रैल अठारह ईस्वी में, 16 अप्रैल अठारह ईस्वी में माना जाता है, जब पहले बार मुंबई से थाने के बीच 34 किलोमीटर की लंबाई पर रेलगाड़ी चलाई गई थी। इस चीज को याद रखिएगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्टिव के लिए कि रेल मार्ग जो है वह भारत में कब चालू किया गया था, तो 16 अप्रैल अठारह ईस्वी में। और कहां से कहां तक शुरू किया गया था, तो मुंबई की जो है, मुंबई से थाने के बीच में, मुंबई से थाने के बीच में जो है, यहाँ थाने लिख लीजिएगा, थाने, मुंबई से थाने के बीच में जो है, थाने के बीच में यह 34 किलोमीटर की रेलगाड़ी की यात्रा की गई थी। ठीक है, उसके बाद अगला हम देखेंगे पाइपलाइन योजना। पाइपलाइन राजमार्ग क्या होता है? भारत में पाइपलाइन का भविष्य मुख्यतः तेल एवं प्राकृतिक गैस उद्योग के निर्भर है। यह प्राकृतिक गैस और उद्योग पर निर्भर करता है। देश में कच्चे तेलों का उत्पादन क्षेत्रों को शोधन फ्लावर तक तथा शोधन थलाओं तक तथा शोधन सलाओं और तेल के उत्पादनों को बाजार तक पाइपलाइन के द्वारा ही पहुंचाया जाता है या भेजा जाता है। तो पाइपलाइन भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्राकृतिक गैस और उद्योग इस पे निर्भर होता है, कच्चे तेल के लिए इसकी आवश्यकता हमें पड़ती है। अब हम चलेंगे थोड़ा सा संचार के बारे में, क्योंकि हमें तो पाइपलाइन के बारे में जान लिया, सड़क के बारे में जान लिया, अब संचार के बारे में जानेंगे। संचार का मुख्यतः साधन क्या होता है? तो देखिए, पहला होता है डाक सेवा, ठीक है। टेलीग्राम अभी आप यूज कर रहे हो मोबाइल में, पहले होता है टेलीग्राम, पहले भेजा जाता था। टेलीफोन पहले होता था, अभी के डेट में बहुत कम हो चुका है, अभी मोबाइल आ चुका है। उसके बाद आता था आपका फैक्स, फैक्स आता था ना बेटा। हाँ, तो हम क्या बात कर रहे थे, आ, बात कर रहे थे ना यहाँ पे टेलीग्राम के लिए। तो टेलीग्राम हमारे लिए क्या था, इंपॉर्टेंट था भाई टेलीग्राम ना। उसके बाद हम लोग थे टेलीफोन पे, तो टेलीफोन अभी के ज़माने में बहुत कम यूज़ हो रहा है और नेक्स्ट सेशन में बहुत ज़्यादा पहले चलता था टेलीफोन। फैक्स भी बहुत पहले होता था, अब फैक्स बहुत कम हो रहा है क्योंकि हम मोबाइल से ही स्कैन कर लेते हैं, स्कैन करके हम सेंड कर देते हैं ना। रेडियो पहले होता था, अभी बहुत कम हो चुका है, ठीक है। तो ये संचार के माध्यम है। सिनेमा हॉल अभी है, अभी है, सिनेमा हॉल अभी भी है, पहले भी होता था। समाचार पत्र अभी भी है और पहले भी होता था। पत्र बहुत अब हो, कम हो चुका है, अब डायरेक्ट हो चुका है ऑफिशियल पत्र, व्यवसायिक पत्र। अब निजी पत्र कहाँ कोई भेज रहा है भाई, निजी पत्र कहाँ कोई डाल रहा है। अब जो हो रहा है, अब मेरा हो रहा है यहाँ से कि व्यवसायिक पत्र हो जा रहा है, व्यापारिक पत्र हो जा रहा है, ऑफिशियल पत्र हो जा रहा है। पत्रिकाएं जो है अभी भी निकलती है भाई। इंटरनेट अभी के ज़माने के दौर में इंटरनेट और ईमेल सबसे ज़्यादा प्रभावित हमें कर रहा है। तो यह दो चीज़ जो है अभी के ज़माने के लिए बहुत अच्छा है, इंटरनेट और ईमेल। तो यहाँ तक आप सभी को क्लियर है। तो फिर हम नेक्स्ट आगे चलते हैं और आगे देखते हैं क्या है हमारे लिए, ठीक है। यहाँ हम देखेंगे थोड़ा सा, बहुत अच्छा टॉपिक है। हाँ, इस चीज को देखेंगे, भारत के प्रमुख बंदरगाह एवं राज्य, क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक मार्क्स के क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में आ जाएंगे भाई, वन मार्क्स मिलेंगे। देखिए यहाँ पे भारत के प्रमुख बंदरगाह, बंदरगाह क्या होता है भाई, जहां बड़े बड़े पोर्ट जो होते हैं, जहाज होते हैं, और वहां आके रुकते हैं और वहां से अनेक सारी सामग्री जो एक देश विदेश से आती है, और वहां पानी जहाज, पानी जहाज, पानी जहाज जो है, पानी जहाज वहां पे आके रुकती है। रुकने के बाद वहां से एक जगह से दूसरी जगह स्थान ट्रांसपोर्ट के माध्यम से भेज दिया जाता है, उसे हम कहते हैं क्या, बंदरगाह, ठीक है। देखिए मुंबई में है एक जगह बंदरगाह, ठीक है, जहां मुंबई में कहाँ पे है भाई, राज तो महाराष्ट्र में है, ठीक है। उसके बाद नवाल सुवा, ये कहाँ है भाई, तो महाराष्ट्र में है, ठीक है। उसके बाद तीसरा है कोलकाता, यह कहाँ है राज, बंगाल में। उसके बाद चेन्नई, इसका राज तमिलनाडु।
तुतीकोरिन तमिलनाडु, कंडला गुजरात में, कोचिंग केरल, इंदौर तमिलनाडु और पारादीप उड़ीसा और विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश और मोमोगांव गोवा और मंगलोर जो होगा कर्नाटक होगा। ठीक है, तो यहाँ पे बारह जो है वह भारत में बंदरगाह है और कौन कौन से राज्य में है तो मुंबई तो याद हो जाएगा महाराष्ट्र, उसके बाद नौ गोवा महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, तमिलनाडु, गुजरात, केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, ये बंदरगाह के प्रमुख पार्ट्स हो गए। ठीक है, अब थोड़ा सा बचा हुआ है, अब यहाँ हम देखेंगे, बिल्कुल आसान है यह और बहुत अच्छा भी है। विभिन्न डाक चैनल कौन कौन से होती है भाई, विभिन्न डाक चैनल कौन कौन से होती है आपके लिए यूजफुल है। तो याद रखिएगा, राजधानी चैनल होती है, मेट्रो चैनल होती है, ग्रीन चैनल होती है और दस्तावेज चैनल, भारी चैनल और व्यापार चैनल। यहाँ पे छह चैनल जो दिए गए हैं डाक चैनल, कितने चैनल है जी? डाक चैनल जो दिया गया है वो कितने हैं? छह हैं। अब छह को क्या करते हैं, एक ही करके छोटा छोटा डिफिनेशन करके हम इसको सॉल्व करते हैं ना, सॉरी हाँ। तो एक नंबर में राजधानी चैनल क्या होता है? राजधानी चैनल मेरे कहाँ है? भारत की राजधानी नई दिल्ली। तो नई दिल्ली में छह विशेष राज्यों की राजधानियों के लिए एक डाक सेवा, जिसके लिए पीले रंग का पत्र जो है इसमें लगाया जाता है। याद रखिएगा, जैसे ही पीले रंग का लिफाफा आपके घर पहुंचा तो समझ लीजिएगा कि यह जो है राजधानी से आया हुआ है। ठीक है, पीले रंग का जहां पत्र आपको दिखे तो समझ लीजिए क्या कि यह राजधानी से आया हुआ है। ठीक है, अब मेट्रो चैनल क्या होता है? बेंगलोर, कोलकाता, चेन्नई, नई दिल्ली, मुंबई और हैदराबाद के लिए डाक सेवा है। इन स्थानों के लिए पिन कोड वाले नीले रंग वाली पत्र पेटियों में डाला जाता है भाई। यह नीले रंग की एक पेटी होती है, उसमें यह पत्र जो है उसमें डाला जाता है। उसके बाद ग्रीन चैनल क्या होता है कि स्थानीय पिन कोड अंकित डाक पत्रों द्वारा हरे रंग वाले पेटी में डाला जाता है। हरे रंग की पेटी है जो उसमें हम क्या करते हैं, डाल देते हैं। ठीक है, उसके बाद आगे दो तीन स्लाइड बचा हुआ है, वेट कर लीजिएगा, दो तीन मिनट में खत्म हो जाएगा, ज्यादा नहीं है इसमें। ठीक है, उसके बाद यहाँ दिया गया है भारी चैनल। भारी चैनल क्या होता है जी? यह डाक सेवा बड़े व्यावसायिक संगठनों को डाक पत्रों के लिए उपलब्ध है। व्यापार चैनल, यह डाक सेवा छोटे व्यापारी संगठनों और डाक पत्रों के लिए उपलब्ध है। अब देखिए यहाँ से मेरा लघु उत्तरीय प्रश्न जो है शुरू होता है। लघु उत्तरीय प्रश्न जो है यहाँ शुरू किया जा रहा है। और क्यों शुरू किया जा रहा है भाई? क्वेश्चन तो नहीं लिखवाना चाहिए, लेकिन मैं इसलिए लिखवा रहा हूं कि मेरी आइडिया आइडिया जो है वो क्या है, आपके सर की आइडिया है क्या है, दोनों की आइडिया अगर एक जैसा मिक्स करती है तो आप याद कर सकते हो, या आपको शॉर्ट लग रहा हो तो इसे याद कर लो, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यह जो आप लोगों को मैं पढ़ा रहा हूँ ये मेरे ऑफलाइन कोचिंग के बच्चे के पास यह नोट्स दिया जाता है। मैं उसी नोट से पढ़ाता हूँ यूट्यूब पे भी और ऑफलाइन में भी, तो यह बेस्ट है आपके लिए, क्योंकि मुझे भी तो मेरे बच्चे को स्कोर करना है, आपको भी स्कोर करना है, तो यह नोट्स जो है बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो भाई, आयात क्या है? जब कोई सामान दूसरे या बाहरी देशों से अपने देश में मंगाया जाता है तब इसे हम कहते हैं क्या? आयात। आयात क्या होगा कि कोई भी सामग्री है, कोई भी वस्तु है, अगर किसी हम दूसरे देश से, जैसे अमेरिका से अपने देश में हम मंगाए तो क्या होगा? आयात। और निर्यात क्या होता है कि अपना सामान हम दूसरे देश में भेजे, अपना सामान दूसरे देश में भेजे, उसे हम कहते हैं क्या? निर्यात। ठीक है, क्लियर। जब कोई सामान अपने देश से दूसरे बाहरी देशों में भेजा जाता है उसे हम क्या कहते हैं? निर्यात कहते हैं। ओके, चलो आगे देखेंगे हम थोड़ा सा। ऑब्जेक्टिव है भाई, एमसीक्यू बिल्कुल मजा वाला है भाई एमसीक्यू। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? तो याद रहेगा तीन लाख अठासी हजार, तीन लाख अठासी हजार किलोमीटर, तीन लाख अठासी हजार किलोमीटर स्वतंत्रता प्राप्ति के समय। अभी तो बहुत ज्यादा हो चुका है भाई। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आया आपके सामने कि पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से कौन सा राज्य प्रथम स्थान पे है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई कि पक्की सड़क की लंबाई की दृष्टि से कौन सा राज्य जो है प्रथम स्थान पे है, तो आंसर इसका होगा महाराष्ट्र। ओके, चलिए तीसरा क्वेश्चन आपके सामने रहा कि भारत में कौन सी, भारत में सड़कों का एक वर्ग नहीं है, कौन सा वर्ग नहीं है भाई? तो याद रखिएगा स्वर्णमणिक लिभुज राजमार्ग। ठीक है, चौथा क्वेश्चन, भारत में किस शहरों में मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध है? भाई भारत के किस शहरों में मेट्रो सेवा रेल उपलब्ध है? तो वर्तमान में अभी तो बहुत सारे हो चुके हैं, बट पहले अभी भी पहले था दिल्ली और था मेरा कोलकाता, अब यूपी भी ऐड हो चुका है। ठीक है, तो पहले जो तो मेरा था वह दिल्ली और कोलकाता में ही मेट्रो सेवा उपलब्ध थी। उसके बाद पांचवा है, किस वर्ष इंडिया एयरलाइंस को नाम दिया गया? देखिए किस वर्ष दिया गया है भाई, तो यह जो है क्वेश्चन आपके लिए रखा जा रहा है, इसका आंसर आप मुझे जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में।
आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे कि किस वर्ष इंडिया एयरलाइंस की इंडिया नाम इंडियन दिया गया है। ठीक है, इसको कमेंट बॉक्स में आपको जवाब देना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। छह नंबर कि भारतीय अंतर्देशीय राजमार्ग प्राधिकरण का गठन किस वर्ष किया गया? इसका आंसर होगा आपका यहाँ पे दिख रहा है उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। ठीक है, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है सात नंबर यहाँ कि एनोर पतन किस राज्य में है? एनोर पतन किस राज्य में है? तो आंसर दीजिएगा तमिलनाडु में। आठवां क्वेश्चन आपके सामने रहा, भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया है? तो भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया? तो याद रखिएगा कि आठ क्षेत्रों में बांटा गया है। उसके बाद नौवां क्वेश्चन है, देश में कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र विकसित है? देश में कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र विकसित है? तो याद रखिएगा कि आठ। ठीक है, अब चलेंगे हम थोड़ा से क्वेश्चन पे और क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ से। एक नंबर क्वेश्चन, भारतीय रेल परिवहन की प्रमुख विशेषताओं को उल्लेख कीजिए। भारतीय रेल परिवहन की प्रमुख विशेषताओं को उल्लेख कीजिए। इसका आंसर आपके सामने यह रहा कि भारतीय रेल परिवहन की प्रमुख विशेषताएं। एक नंबर दीजिएगा, रेल मंत्रालय रेल यात्री बीमा योजना चलाई रही, चला रही है। रेलवे जो है हमारे लिए क्या दे रही है भाई कि रेल यात्री बीमा दे रही है, योजना चला रही है। दूसरा क्या है विशेषता इसकी कि ट्रेन की दुर्घटना को रोकने के लिए इंजनों में एसीडी की व्यवस्था की गई है। ठीक है, उसके बाद तीसरा है क्या, बड़े शहरों में दैनिक यात्रियों के आवागमन के लिए DAMU एवं मेमू गाड़ियां चलाई जा रही है। यानी कि लोकल ट्रेन होती है ना, तो ये रेल परिवहन की प्रमुख विशेषताएं होगी। अब उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है क्या कि भारत की आयात निर्यात वाली वस्तुओं का उल्लेख करें। भारत में कौन सी वस्तु निर्यात होती है और कौन सी वस्तु आयात होती है, इसके बारे में चर्चा करना है हमें। तो चलो यहाँ देख लेते हैं। भारत में निर्यात की जाने वाली वस्तुओं में इंजीनियरिंग सामान, पेट्रोलियम उत्पादन, ठीक है, पेट्रोलियम उत्पादन, रत्न और आभूषण, रसायन एवं संदन उत्पादन, वस्त्र, कृषि संबंधित उपकरण एवं उत्पादन अयस्क एवं खनिज शामिल है। जबकि आयात की जाने वाली वस्तुएं पेट्रोलियम संबंधित उत्पादन, मशीनरी, इलेक्ट्रॉनिक क्षमता, सोना, चांदी, उर्वरक, रसायन, अलोह धातुएं अन्य सामान से शामिल किए गए हैं। ठीक है, यह चीज देखिएगा थोड़ा सा, ये गौर दे करने वाली बातें हैं। ठीक है, इस गौर करने वाली बातों को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हाँ, आगे क्वेश्चन जो है यहाँ से थोड़ा सा एक सेकेंड, मैं यहाँ थोड़ा सा क्वेश्चन देखता हूँ।
इसके जो पार्ट्स है ना भाई, यहाँ से देखो, ये अजब गजब की की गई है कहानी। चलो यहाँ से हम देख लेते हैं, यहाँ से थोड़ा सी समझ में आ जानी चाहिए, बट हो जाएगी, वेट कर लो एक सेकंड, क्यों ना होगी, अगर आप मेरा साथ दो तो क्यों नहीं होगी भाई, हंड्रेड परसेंट की कर दिया जाएगा, ऑब्वियस से किया जाएगा भाई, क्यों ना किया जाए। चलो भाई देखता हूँ मैं, यहाँ पे येलो दे दिया जाए क्या, नहीं आ रहा है। चलो यहाँ पे मैं आ, कलर जो है दूसरा देता हूँ, देखता हूँ। हाँ चलो यहाँ से दिख जाएगा आपको, यहाँ से दिख जाएगा आपको। चलिए अब यहाँ पे दिया है भारत में, हाँ भारत में पाइपलाइन परिवहन का वर्णन करें। तो यहाँ छोटा सा क्वेश्चन है आंसर इसका कि पाइपलाइन परिवहन का एक प्रमुख साधन और शहरों में घर घर तक पानी पहुंचाने के लिए इसी का इस्तेमाल किया जाता है, परंतु आज के इसके उपयोग में काफी वृद्धि आई है। पाइपलाइन के जरिए पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ठोस पदार्थों का परिवहन किया जाने लगा है। भारत में पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्रों में विभिन्न भी आई है। पेट्रोलियम उत्पादन के वितरण की दृष्टि से कुछ प्रमुख पाइपलाइनें हैं। अभी तो जल नल की योजना चल रही है हमारे पूरे भारत में, तो इसके लिए पाइपलाइन जो है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। उसके बाद पाइपलाइन के कौन कौन से चार प्रकार हैं तो यहाँ देख लेते हैं हम। गुवाहाटी सिलीगुड़ी पाइपलाइन, ठीक है, बरौनी कानपुर लखनऊ पाइपलाइन, और मंगलोर हासन बेंगलुरु पाइपलाइन, और चेन्नई चित्री पाइपलाइन। यह चार पाइपलाइन जो है प्रमुख है, ठीक है। इस चीज को याद रखिएगा, भारत के प्रमुख चार पाइपलाइन के नाम लिखे तो यहाँ आप लिख सकते हैं, ठीक है। और गाइज आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, और साथ में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यह मेरे ओर से है। और आज की वीडियो के लिए thank you, always you happy. सभी लोग खुश रहें, मस्त रहें, मौला रहें और हमें भी खुश रखें। Thank you, bye bye.